तो O2 जिसका अर्थ होता है ऑक्सीजन, या फिर थोड़ा डीप जाऊं तो ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल जिनके बीच में जो फोर्स लग रहा होता है उन्हें वंडरवॉल फोर्स भी कहते हैं, जिसका एटॉमिक नंबर 8 होता है, जिसका मतलब कि उसके न्यूक्लियस में शायद 8 प्रोटॉन होते हैं और गैस होती है एक। खैर हम तो O2 की बात कर रहे हैं जो कि एक Kannada Movie है, और अगर इसके ट्रेलर और थोड़ा बहुत IMDb पर यकीन किया जाए तो ये एक मेडिकल साइंस थ्रिलर मूवी है। पर जो चीज मेरे सर के ऊपर से गई वो थी थ्रिल, मतलब थ्रिल तो है ही नहीं तो फिर क्यों लिखा है। पूरी मूवी में कहीं पर भी थ्रिल मुझे नजर नहीं आता है। और बात रही मेडिकल की, तो हाँ स्टार्टिंग में जो प्रेजेंटेशन वगैरह दिखाते हैं वो बढ़िया थी, पर आगे जब मूवी बढ़ती है तो हम देखते हैं एक आध ECG machine और एक दो इंजेक्शन सीरींज वगैरह, और इससे इन लोगों ने कह दिया कि ये एक मेडिकल थ्रिलर मूवी है। और मजे की बात की मूवी का आधे से ज्यादा पार्ट जो है वो लव स्टोरी के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है, तो फिर मेडिकल थ्रिलर मूवी कैसे हो गई है। चलो लव स्टोरी तो ठीक थी, मतलब it could have been better, but ठीक थी जो भी था। शायद मूवी लव स्टोरी को प्रायोरिटाइज नहीं करना चाहती हो, पर इस चक्कर में ये मूवी दोनों ही पॉइंट पर मात खा जाती है, मेडिकल थ्रिलर मूवी भी और लव स्टोरी भी एवरेज। स्टोरी की बात करें तो मूवी की जो लीड एक्ट्रेस है ashika ranganath, जो कि प्ले कर रही है डॉक्टर श्रद्धा का कैरेक्टर, जो कि एक प्रोजेक्ट पर काम कर रही है, एक O2 liquid technology, जो अगर कोई आदमी हार्ट अटैक या फिर कार्डियक अरेस्ट जैसी सिचुएशन के अंदर फंसता है तो उसे इंस्टेंट मौत वगैरह नहीं मिलेगी, कुछ समय के लिए उसे जिंदा रखा जाएगा। जैसा कि इंजेक्शन का नाम है O2, यानी कि ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जाएगा ब्लड के अंदर, ताकि वो ब्लड हार्ट में जाकर बाकी जगह पर फ्लो हो सके और कुछ समय के लिए उस बंदे को रिवाइव किया जा सके। अब देखा जाए तो चूहों वगैरह पर ये जो मेडिसिन है वो टेस्ट कर ली गई है और सक्सेसफुल भी हो चुकी है एक तरह से, पर अभी ह्यूमंस बाकी है, इंसानों पर इसका प्रयोग नहीं किया गया है। पर कुछ लोग हैं जो बीच में आ रहे हैं कि तुम ऐसे ही किसी आदमी इंसान के साथ इस तरह का खिलवाड़ नहीं कर सकती, तो किसी तरह से तिकड़म लगाकर इंसानों के ऊपर इस चीज का प्रयोग किया जाता है, सभी लोगों से छुपा छुपा के, बट फिर भी कुछ खास रिजल्ट हाथ नहीं लगते हैं। तो बस ये इसी O2 liquid के अराउंड स्टोरी घूमती रहती है कि ये किस तरह से एक सक्सेसफुल चीज बन जाती है। और देखा जाए तो ये एक काफी अच्छा टॉपिक है मूवी से रिलेटेड, किसी मरे हुए को वापस जिंदा करना, और मूवी की सिनेमेटोग्राफी वगैरह डायरेक्शन वगैरह में भी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस अगर इसमें थोड़ी सीरियसनेस होती किसी एक चीज के लिए तो शायद ये मूवी मेरे लिए थोड़ी और इंटरेस्टिंग बन जाती। और वो एक चीज से मेरा मतलब O2 से ही है, उसका जो प्रोजेक्ट चल रहा होता है। और इसी के बीच लव स्टोरी भी आ जाती है और क्लाइमेक्स के अंदर एक छोटा सा ट्विस्ट जो कि एक लौती ऐसी चीज थी जो मुझे अच्छी लगी, मतलब सोल वॉकिंस जैसा कंसेप्ट डाल देना जो कि शायद से शायद से जहां तक मुझे पता है साइंस का पार्ट नहीं है। अब वॉकिंस में होता कुछ यूं है कि जो आत्माएं होती है दो शरीर की, वो अदला बदली कर लेती है या फिर एक शरीर की आत्मा दूसरे शरीर के अंदर प्रवेश कर लेती है। मैं भी ये लोग बताना चाहते हो कि कुछ चीजें ऐसी होती है, कुछ फिनोमेना ऐसे भी होते हैं जिन्हें साइंस भी एक्सप्लेन नहीं कर सकता। ड्यूरेशन मूवी का एक घंटे पैंतालीस मिनट है, जो कि यूजुअली बाकी मूवीज से थोड़ा कम है, जो कि बहुत असर डाल देता है मूवी के ऊपर जब हम कैरेक्टर्स को भी इतना सही से नहीं जान पाते और चीजें बार बार स्विच होती रहती है, medical science love story, medical science love story. तो मूवी स्टार्ट जब होती है तब काफी इंटरेस्टिंग लगती है, क्योंकि वो क्लाइमेक्स का एक छोटा सा सीन जहां हमें चीजें कुछ इंटेंस दिखाई जाती है, पर आगे क्लाइमैक्स में वो जो इंटेंस होता है वो गायब हो जाता है। तो मूवी मेन टॉपिक के साथ काफी गेम खेल लेती है और घूम फिर कर मूवी का मेन सब्सटेंस क्या बनता है? प्यार, लव। अगर लव नहीं किया तो फिर कुछ एक्सप्लोर ही नहीं किया आपने। ट्रेलर मूवी का फिर भी अच्छा था, उसके अंदर एक तरह का एंथुजियाज्म था थोड़ा बहुत। स्क्रीन प्ले की बात करें तो स्क्रीन प्ले ठीक ठाक था, बढ़िया था, मतलब आप कहीं बोर वगैरह तो नहीं होते, पर आप इंतजार करते हो कि कब कोई इंटरेस्टिंग सीन आए, कोई ऐसा सीन आए कि मैं बोलूँ कि हाँ इसी के लिए तो मैं आया था, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये मूवी एवरेज और बिलो एवरेज के बीच ही कहीं फील होगी एज पर योर टेस्ट। बाकी ऐसी कोई खास मूवी मुझे ये लगी नहीं, बट फिर भी अगर आपने ये मूवी देखी है तो मुझे comment में जरूर बताना आपको ये मूवी कैसी लगी। कहीं मैं अकेला नहीं जिसको ये मूवी पसंद नहीं आई हो। बाकी देखना चाहते हो तो देख सकते हो। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था। आपको वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, पसंद आई हो तो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.